अब मच्छर का काटना भी दुरखटना माना जाएगा और अगर इस दुरखटना में व्यक्ति की मौत हो जाए तो इस पर एक्सिडेंटल क्लेम का लाप मिल पाएगा आप सुनकर चौक सकते हैं लेकिन ये कानूनी तर्क बिल्कुल सही है दरसल एक मामने की सुनवाई करते हुए राश्चयोग भुकता विवाद निवारन आयोग ने एर फैसला सुनाया है कोट का कहना है कि मच्छर काटने से मलीडिया की शिकार व्यक्ति की मौत एक दुरखटना है ऐसे में बीमा कंपनियों को बीमा धारकों को दुरखटना बीमा के तहट मुआवजे का भुकतान करना होगा आयोग के नियाय मूर्ती वीके जैन ने कहा कि हमारे लिए यह स्विकार करना बेहत मुश्किल है कि मच्छर की काटने की वजह से हुई मौत दुरखटना से हुई मौत नहीं है इस पर विवाद हो सकता है लेकिन मच्छर का काटना ऐसी चीज है जिसके किसी को उमीद नहीं होती आयोग के मुताबिक साप और कुट्टे की तरह मच्छर के भी काटने से हुई मौत दुरखटना ही मानी जाएगी आपको बता दें कि मौसमी भटाचारे नामक महिला ने अपने पती की मौत पर वीमा किया था मौसमी के पती देवाशीश की मौत 2012 में मलेरिया से हो गई थी जिसके बाद मौसमी ने वीमा क्लेम किया था मौसमी के पती देवाशीष ने बैंक ओफ बडोदा से होम लोन लिया था और नैशनल इंशोरंस कंपनी से पॉलिसी ली थी तो अब बीमाधारकों को राश्ट्रे उभोकता विवाद निवारनायोग ने एक और सुविधा प्रदान की है और से के साथ ही अब मच्छर के काटने से हुई मौध भी एक्सिडेंटल क्लेम की शेडी में गिनी चाहेगी देख तरी एडी बे लाइव